ठंड दिल्ली में है उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि यहाँ पर लोग तो कहते हैं कि हलकी सी तरदी है लेकिन महसूस नहीं हो रही है क्योंकि शायद राज़नी तेक पारा इतना चर्ज चुका है यहाँ पर दो खास महमान हमारे साथ है परनख जीए हमारे साथ लगातार बाने होए थे धैनिक भासकर के संपादक है बहुत स्वागत है अब अग की तस्वीर हैं किस तरीके से राज़कोट में मदान चल रहा है हम पोरबंदर की भी तस्वीर हैं आपको दिखाते हैं साथ ही है भरूच की तस्वीरें और सानम की तस्वीरें भी इस वक्त हम आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं हर जगे पर हमारे समवादता भी तैनाथ है और शायद नरेंद्र मोदी हैट्रिक की बात कर रहे हैं तो कितनी बड़ी संख्या में लोग निकल कर आ रहे हैं इस पर भी उनकी नजर होगी सारी राजनीतिक पाटिया इस वक्त यही देख रही होगी कि कितना क्यूंकि ये भी एक पैमाना होता है ये मापने के लिए कि क्या आपके लिए अच्छी खबर आने वाली है या नहीं आने वाली है फिलहाल तो बस उनकी धड़कने बढ़ रही होंगी गुजरात का भविश्य क्या गुजरात का सरदार कौन यही हमारी खास पेशकर्श लगातार आज तक जारी है पेरव जी जिस सरीके से हम लगातार हर मुद्दे की बात कर रहे हैं यहाँ पर कहीं न कहीं क्या जाती का मुद्दा जो है वो ज्यादा हावी रहेगा पतेल का वोट जो हम पता रहे हैं अगर केशु भाई अपनी तरफ से अपील करते हैं तो क्या थोड़ा सा नर्वस होनी की जरूरत है नरेंद मोदी को क्योंकि जितनी बड़ी तार्याद में जितना प्रतिशत जितनी संख्या में उनकी आबादी है थोड़ा सा नहीं, उनको बहुत ज्यादा नर्वस होने की जरूरत है, क्यूंकि हुआ ऐसे है कि इस बार धर्म का मुद्दा सता पर नहीं है, तो इसलिए जाती का मुद्दा बहुती उभर के आ रहा है, और पटेलों ने जिस तरह से सम्मिलन करते गए, किशु बही ने तो श निर्वर करेगा, और मोदी उसके डमेज कंट्रोल में लगे हुए थे, वो जो लग रहा था कि वो नर्वस है, और वो सारी चीजे वो इसको बचाने में लगे हुए थे कि कहीं बहुत ज्यादा ही नुक्सान न हो जाए, लेकिन नरेंद्र मोदी जब भी बोलते हैं, तो व मुझे लगता है कि जो विकास उन्होंने किया है, सिर्फ शहरों तक सिमित नहीं है, आप देखे आज ग्रामिन शेत्र में ब्रॉडबैन कनेक्टिविटी हो, या सडकों की योजना है, या फिर पानी की जो चेक डैम्स की समस्या थी, जहां पानी वेस्ट होता था, जहां च उन्होंने इनिशिट किया है, मुझे लगता है कि हर एक शेत्र में इतनी तरक्की और प्रगती हुई है, और यहां बैटके ये डाइसेक्ट करना की कास्ट वोट होगा या दिवेलपन वोट, मेरे हिसाब से गलत है, क्योंकि समाज में ना सिर्फ पटेल समाज के लोग हैं, OBCs हैं, राजपूत हैं, ठाकूर्ज हैं, बहुत सारे लोग और BGP की जो आइडियोलिजी है, हमारी एक कमिटिव वोटर है, जो हमेशा भार आती है, BGP को समर्थन देती है, और यहां तो प्रगती और समर्थन दोनों साथ साथ, क्योंकि जिस व्यक्ति ने राजने तेक इच्छा शक्ती दिखाया है, दिखाया है कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ है, मुझे लगता कि भारी संख्या में सवराष्ट में आप देखेंगी, भारते जंदा पाटी को बोट ज़रूर मिलेगा, प्रगती अगर परिसीमन नहीं होता, तो क्या यह इतना आश्वस्त स सवर एक सुनाई देता, परिसीमन की वज़े से इस तरीके से सीटों का बढ़ारा हुआ है, सीटों की प्रोप्ई बदली है, परिसीमन से हुआ ऐसे है कि गरामिंगशेत्रों की सीटे कम हुई है और शहरी क्शेत्रे FC इनकी सीटे बढ़ी है, जान्टे के तो अगर दरपाई नहीं कर पाएंगे, सीटे कम होती जाएगे